हेलो व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रोशन। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूं jharkhand का बहुत ही फेमस नाश्ता बनाने की रेसिपी। ये नाश्ता दाल और चावल से बनता है, बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर jharkhand में आप कहीं पर भी जाएंगे तो ये कहीं पर भी आपको मिल जाएगा ये नाश्ता सुबह सुबह का। और आलू और चने की सब्जी के साथ इसे सर्व किया जाता है। तो सबसे पहले हम उड़द दाल लेते हैं। ये हाफ़ कटोरी आप बोल सकते हैं जितना हमने लिया है, और हाफ़ कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा हमने लिया है चना का दाल, और एक कटोरी हम इसमें लेते हैं चावल। आप कटोरी से भी माप सकते हैं या फिर कप से या फिर चम्मच से, क्योंकि बड़ा सा चम्मच हम यूज किए हैं। इसको हमने भिगो लिया है अच्छी तरह से पूरी रात के लिए। शाम को हमने भिगोया और धो करके इसको सुबह में देख सकते हैं हमने इस पानी को निकाल दिया है और ये फूल चुका है। सुबह में हम नाश्ता इसे बना रहे हैं। चावल जो हमने लिया है खीर वाला चावल होता है, जो अरवा चावल जिसको बोलते हैं, वही चावल हम यूज़ कर रहे हैं। और मिक्सी के जार में डालते हैं, इसमें तीन हरी मिर्च ऐड कर देते हैं, थोड़ा सा पानी डाल करके अच्छी तरह से बारीक इसको फाइन पेस्ट बना लेंगे। तो इस तरह से हम पीस लिए हैं, बहुत अच्छा देख सकते हैं। पहले ज़्यादा पानी ना डालें वरना फिर बाद में पतला भी हो सकता है। तो इस तरीके से हमने पीस लिया है। दूसरा बैच भी हम तैयार कर लेते हैं और दूसरा बैच भी हमने पीस लिया है। और देख पा रहे होंगे कितना अच्छा हमारा बैटर दिख रहा है। बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालेंगे, मिक्सी के जार को धो करके इसमें डाल देते हैं। इसमें हाफ टी स्पून जीरा ऐड करते हैं, एक चौथाई टीस्पून जीरा और काली मिर्च का पाउडर, और इसमें हम ये हल्दी पाउडर एक चौथाई टीस्पून डाल रहे हैं। नमक एक टीस्पून हम डाल रहे हैं, टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें और मसाले ज़्यादा इसमें डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। पूरा अच्छी तरह से सभी को हम मिक्स करेंगे। दो से तीन मिनट इसको हम फेंटेंगे। ये नाश्ता बहुत ही झटपट बन जाता है, जो भी है फूलने में ही टाइम लगता है दाल चावल को। तो इस तरीके से बहुत अच्छा ये फ्लफी बहुत अच्छा बैटर हमारा बन चुका है। बैटर ये नाश्ता बनाने के लिए ना ज़्यादा पतला चाहिए और ना भी ज़्यादा गाढ़ा चाहिए। तो ऐसे देख सकते हैं बहुत अच्छा इसकी कंसिस्टेंसी लग रही है। बहुत अच्छा हमने दो से तीन मिनट के लिए इसको फेंट लिया है। बहुत अच्छा अब बनाने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो देख पा रहे होंगे कितना झटपट हमने इसको तैयार किया हुआ है। और ये ऑयल हमने गरम कर लिया और गरम गरम ऑयल में हम डाल देते हैं। ये हाफ चम्मच इसमें हम डाल रहे हैं, जितना बड़ा आपको बनाना हो उतना आप बना सकते हैं। और गरम ऑयल होने के बाद मीडियम टू लो फ्लेम पर इसको रखें और फिर थोड़ा सा बाद में बढ़ा सकते हैं, क्योंकि ज़्यादा ऑयल जब गरम हो जाएगा तो सिकुड़ने जैसा हो जाता है। तो ऐसे देख सकते हैं बहुत अच्छा अपने आप ये ऊपर की तरफ आ चुका है। और इस तरह से हम इसको हल्का सा इसको हल्का सा घुमाएंगे, प्रेस करेंगे, अपने आप पूरा फूल चुका है। दूसरी तरफ इसको पलटेंगे, जब फूल जाएगा अच्छी तरह से उसके बाद पलटेंगे और दोनों तरफ से इसको अलट पलट कर हम सेक लेते हैं। बहुत अच्छा देख पा रहे होंगे कितना अच्छा हमारा ये बन रहा है। ऐसे ही हम सभी को बना लेंगे और सिक चुका है, इसको हम निकाल लेते हैं।
तो फ्लेम को हाई बिल्कुल ना रखें, मीडियम टू लो पर रखें और थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा ना बढ़ाएं। तो इस तरह से ये हमारा बहुत अच्छा बन चुका है। तो बनने का पहचान ही आपको लग रहा होगा कि बैटर कैसा होना चाहिए। अगर मोटा सा बने तो ठीक है, थोड़ा सा पानी डाल लें। अगर पतला है तो थोड़ा सा आप इसमें चावल का आटा या फिर गेहूं का आटा डाल सकते हैं तो थिक करने के लिए। देख सकते हैं बहुत अच्छा हमारा ये नाश्ता बना है। इसे jharkhand में Dhuska के नाम से जाना जाता है। बहुत टेस्टी बना है। आप इसे कम ऑयल में भी तवे पर भी बना सकते हैं डोसा की तरह, तो जो जिस तरह से आपको पसंद हो बना सकते हैं। मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें हमारे चैनल taranoorcooking को, और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। सबसे पहले देख पा रहे होंगे कितना अच्छा हमारा अंदर से सिक चुका है और ज़्यादा मोटा भी नहीं है, बहुत अच्छा परफेक्ट हमारा ये Dhuska बना है। आप इसे ग्रीन चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। मेरी वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक और शेयर करें।